नमस्कार विद्यार्थियों, राजकीय महाविद्यालय राजगढ़ चूरू द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel CCERAJGCRCHURU को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप हिंदी साहित्य के अलावा और भी विषयों का अध्ययन कर सकें। साथ ही अपने साथियों को भी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ने के लिए बोलें। अगर आपका कोई साथी, आपकी कोई सहेली जो अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो आप उनके नंबर हमारे पास भेज सकते हैं कि सर प्लीज़ इस नंबर को भी जोड़ दीजिए ग्रुप में, हम उनको जोड़ देंगे। आज की इस कक्षा में हम भक्तिकालीन कवयित्री, जिसे हम मीराबाई के नाम से जानते हैं, का अध्ययन करने जा रहे हैं। मीराबाई का जन्म संवत 1555 में हुआ, कुड़की नामक ग्राम में। बचपन में ही मीरा की माताजी का देहांत हो जाने के कारण इनका लालन पालन दूदाजी ने किया और मीरा अपने पिता रतन सेन की इकलौती पुत्री थी। इनके जो दादा थे राव दूदा, वो भगवत भक्ति भक्ति के प्रति उनका गहरा लगाव था और उस उनकी भगवत भक्ति का ही प्रभाव मीरा पर पड़ा और बचपन से ही मीरा प्रभु प्रेम में मतवाली हो गई। श्री कृष्ण के साथ यह बचपन का प्रेम धीरे धीरे अटल अनुराग में परिवर्तित हो गया। मीरा का विवाह चित्तौड़ के राणा सांगा के पुत्र भोजराज के साथ हुआ, लेकिन दुर्भाग्य से इस वैवाहिक सुख का उपभोग मीरा अधिक समय तक नहीं कर सकी और विवाह के कुछ वर्ष पश्चात ही उसे वैधव्य ने आ घेरा।
अब तो वह कृष्ण के प्रेम में और अधिक रंग गई। भक्ति ही उनके जीवन का संबल बन गया। कृष्ण को उसने पति के रूप में ग्रहण कर लिया, उसे अपना सर्वस्व कृष्ण पर ही न्यौछावर कर दिया। समाज से विरुक्त होकर साधुओं की संगत करना प्रारंभ कर दिया। इसमें उन्हें अनेक परेशानियां हुई, लेकिन उन परेशानियों को साहसी और प्रेम दीवानी मीरा ने सहर्ष स्वीकार किया। विष के प्याले को भी वे चरणामृत समझकर पी गई। जब विष ही उन पर कुछ असर न कर सका तो पिटारे में रखा गया विषधर सालिग्राम की रूप मूर्ति के रूप में परिवर्तित हो गया और वह फूलों की सैया बन गई। मीरा जी ने नरसी जीरो मायरो, गीत गोविंद की टीका, मीराबाई का मलार, राग गोविंद और सोरठा के कुछ पद उन्होंने लिखे। मीराबाई जी की भक्ति को जब हम देखते हैं तो उनकी भक्ति में जो भाषा है वो राजस्थानी, ब्रज और गुजराती भाषा का मिश्रण उनकी भाषा में हमें देखने को मिलता है। यहाँ हम भक्तिकालीन कवयित्री मीराबाई जी के एक पद का अध्ययन करने जा रहे हैं। देखिए मीरा क्या कहती है। वो कहती हैं कि मन रे परस हरि के चरण, सुभग शीतल कमल कोमल त्रिविध जवाला हरण, मन रे परस हरि के चरण। श्री कृष्ण की भक्ति करने वाली मीरा यहाँ प्रभु के चरणों की भक्ति के प्रताप, उनकी शक्ति के बारे में बता रही है। मीरा कहती है कि हे मेरे मन, मन रे, कि हे मेरे मन, परस हरि के चरण, कि तू भगवान के चरणों का स्पर्श कर, उनका ध्यान कर। सुभग शीतल कमल कोमल, वे चरण सुभग, सुभग मतलब सुंदर, शीतल अर्थात शीतलता प्रदान करने वाले, कमल कोमल और कमल के समान कोमल, त्रिविध जवाला हरण, और मनुष्य को इस संसार में जो तीन प्रकार के दुख मिलते हैं, आधिदैविक, आदि भौतिक और आध्यात्मिक, इन तीनों प्रकार के कष्टों का हरण करने वाले श्री कृष्ण के चरणों का स्पर्श कर।
उनका ध्यान कर कि जो कर, जो चरण सुंदर हैं, शीतलता प्रदान करने वाले हैं और कमल कोमल, कमल के समान जो चरण कोमल हैं, त्रिविध ज्वाला हरण और जो तीनों प्रकार के ज्वाला अर्थात दुखों को, दैहिक, दैविक और भौतिक तीनों प्रकार के दुखों को दूर करने वाले हैं, ऐसे भगवान के चरणों का तू स्पर्श कर, ऐसे भगवान के चरणों का तू ध्यान कर। जे चरण प्रहलाद परसे इंद्री, इंद्र पदवी धरण, जिन चरण ध्रुव अटल कीने राखी अपनी शरण। और फिर मीरा कह रही हैं कि हे मेरे मन, श्री कृष्ण के जो चरण हैं वे सब प्रकार के कष्टों से उद्धार कर देने वाले हैं। उन चरणों का स्पर्श करके जे चरण प्रहलाद पर से इंद्र पदवी धरण, कि जिन चरणों का स्पर्श करके ध्यान करके प्रहलाद ने इंद्र की पदवी प्राप्त की। जिन चरण ध्रुव अटल कीने राखी अपनी शरण, और जिन चरणों का स्पर्श करके ध्रुव को अटल पद प्राप्त हुआ, वह भगवान की शरण में रहा। जिन चरण ब्रह्मांड भेट्यो नख सिख श्री भरण, और नाखून से लेकर शिखा तक अर्थात पूर्ण रूप से जो शोभा से युक्त हैं, भगवान के उन चरणों ने जिन चरण ब्रह्म ब्रह्मांड भेट्यो नख सिख श्री भरण, नाखून से लेकर शिखा तक अर्थात पूर्ण रूप से जो शोभा से युक्त हैं, भगवान के उन चरणों ने पूरे विश्व को नाप लिया है। प्रभु के उन चरणों का स्पर्श पाकर जिन चरण पर जिन चरण प्रभु परसी लीने तरी गौतम धरण, कि जिन प्रभु के जिन चरणों का स्पर्श पाकर गौतम ऋषि की पत्नी अहिल्या तर गई, अर्थात सापवश पत्थर की शिला बनी हुई अहिल्या श्री राम के चरणों से या श्री राम के चरणों के स्पर्श से फिर अहिल्या बन गई थी। जिन चरण काल ही नाथ्यो गोप लीलाकरण, और भगवान ने काली नाग के सिर पर स्थित होकर उसे नाथ दिया, उसका आतंक मिटा दिया था। किस लिए? गोप लीलाकरण। भगवान कृष्ण ने गोप ग्वालों किसी लीला की थी और जिन चरण धर्यो गोवर्धन गर्भ मधवाहरण, और मधवाहरण, मधवा मतलब इंद्र, कि श्री कृष्ण ने अपने पैरों पर खड़े होकर जिन चरण धर्यो गोवर्धन गर्भ मदवा हरण, कि भगवान श्री कृष्ण ने, यस, भगवान श्री कृष्ण ने अपने पैरों पर खड़े होकर गोवर्धन पर्वत को धारण कर इंद्र के घमंड को दूर किया। दासी मीला मीरा लाल गिरधर अगम तारण तरण। इंद्र ने कोप करके ब्रज पर घोर वर्षा की थी और कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत उठाकर वर्षा से ब्रजवासियों की रक्षा की थी। इंद्र उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सका। मीरा कहती हैं, दासी मीरा लाल गिरधर अगम तारण तरण। मीरा कहती है कि मैं श्री कृष्ण की दासी हूं और उनके अगम चरण संसार से सभी का उद्धार करने वाले हैं। तो मीरा कि इन पदों से हमें मीरा की अनन्य भक्ति श्री कृष्ण के प्रति देखने को मिलती है। साथ ही हम देखते हैं कि मीराबाई ने बालक ध्रुव को उसकी सौतेली माँ ने राजा की गोद से अलग कर दिया था। तब ध्रुव जंगल में जाकर भगवान की भक्ति की और परिणाम स्वरूप उसे भगवान के दर्शन प्राप्त हुए। भगवान ने उसे अटल पद प्राप्त किया, प्रदान किया। दूसरा हम देखते हैं कि यमुना में रहने वाला कालिया नाग को भी नष्ट किया। कृष्ण ने उसे नाथा और तब से नाग का भय समाप्त हो गया। भगवान के चरणों की बड़ी महिमा है। मीरा ने भक्ति करके लाभ प्राप्त करने वाले अनेक उदाहरण हमें बताए हैं। हम देखते हैं कि मीरा के जो पद हैं, इसमें राजस्थानी भाषा है और ये जो पद हैं वो गेय पद हैं। तो मीरा ने विभिन्न उदाहरणों के द्वारा भगवान की महिमा और उनकी भक्ति, उनका चरणों का स्पर्श, उनके चरणों का ध्यान करने के लाभ हैं वो बताए हैं। क्योंकि मीरा की भक्ति है वो अनन्य भक्ति है, दाम्पत्य भाव की भक्ति है और कृष्ण से प्रेम है वो मीरा को है और मीरा कृष्ण को अपने पति के रूप में स्वीकार करती है। अगली कक्षा में हम मीराबाई जी के ही कुछ पदों का अध्ययन करने जा रहे हैं। अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना न भूलें। साथ ही YouTube channel CCERAJGCRCHURU को सब्सक्राइब करें। अगली कक्षा के लिए धन्यवाद।